तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप से डिस्कस करने वाला हूँ कि क्या 12 की क्लास आठ से पास करने के बाद क्या B.S.E. Electronics का जो कोर्से उसे किया जा सकता है के नहीं तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप से डिस्कस करने वाला हूँ B.S.E. Electronics कोर्स के बारे में और दोस्तो अगर आपने 12 की क्लास को पास कर लिया है और अगर आप कुझे जानना है कि 12 की क्लास को पास करने के बाद आकर कौन कौन से कोर्से होते हैं तो मैंने उन वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है आप इस वीडियो के खत्म होने के बाद उन वीडियो को भी जरूर देखिएगा तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं तो आपे से कई स्टूडेंट्स का दोस्तों जी डाउट होता है कि कैन आई डू B.S.E. Electronics Course After 12th Arts जहने कि 12th की क्लास आर्ट से पास करने के बाद क्या B.S.E. Electronics का जो कोरसे उसे किया जा सकता है के नहीं तो मैं आपको उताना चाहता हूँ जी नहीं आप 12th की क्लास आर्ट से पास करने के बाद आप जो B.S.E. Electronics का जो कोरसे उसे आप नहीं कर सकते अगर मैं आपसे B.S.E. Electronics के कोरस का eligibility criteria आपसे मैं डिसकस करूं तो eligibility criteria दोस्तों जह कहता है कि आपको जो 12th की क्लासे उसे आपको पास करनी पड़ेगी आपको 12th की क्लास आपको PCM के सबजेक्टों के साथ आपको पास करनी पड़ेगी तो 12th की क्लास को पास करने के बाद ही आपको इस कोरस में admission मिल सकता है अगर मैं आपसे B.S.E. Electronics कोरस के बारे मैं आपसे में डिसकस करूं तो B.S.E. Electronics कोरस एक 3 साल का undergraduate कोरस होता है जिसमें कुल 6 समेस्टर होते हैं और एक समेस्टर की जो length होती है वो दोस्तों 6 महीने तक ही होती है तो अंत में दोस्तों मैं आपको इस तरह बताना चाहता हूँ कि आप 12th की क्लास आठ से पास करने के बाद आप जो B.S.E. Electronics का जो कोरस है उसे आप नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे B.S.E. Electronics कोरस के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिसकस किया है मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के मादम से काफी अच्छी जानकारी आपको प्राफ्ट हुई होगी और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और वी कviewer सारे कोर्स के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी आपने वांजा कर भी देख सकते हो तो अन्त में दोस्तों अभी आपको जै वीडियो केसी लगी अगर आपको जै वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना धन्यवाद